नमस्कार दोस्तों, भारतीय टीम की जीत से वर्ल्ड कप 2023 के पॉइंट टेबल में आया भूचाल। जी हां दोस्तों, हम आपको बता दें, मोहम्मद शमी और बुमराह की दहक्कड़ गेंदबाजी के आगे ढेर हुए अंग्रेज। भारतीय टीम की सेमीफाइनल में हुई एंट्री। भारतीय टीम का वनडे वर्ल्ड कप 2023 में विजय रथ धमाकेदार अंदाज में जारी है। रोहित शर्मा की कप्तानी वाली भारतीय टीम ने अपना छठा मुकाबला इंग्लैंड को हराकर शानदार तरीके से जीत लिया है। दोस्तों, हम आपको बता दें, मैच में भारतीय टीम ने टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करते हुए नौ विकेट के नुकसान पर दो सौ उनतीस रन बनाए थे। कप्तान रोहित शर्मा ने सबसे ज्यादा सतासी रनों की शानदार पारी खेली, जबकि सूर्य कुमार यादव ने उनचास रन और के राहुल ने उनतालीस रन बनाए। इंग्लैंड के लिए डेविड विल्ली ने तीन विकेट लिए, जबकि क्रिस ओक्स और आदिल राशिद को दो दो सफलताएं मिली। जी हां दोस्तों, हम आपको बता दें, इसके बाद 230 रनों के टारगेट का पीछा करने उतरी इंग्लैंड की टीम शुरुआत से ही लड़खड़ाती नजर आई और एक सौ उनतीस रनों के स्कोर पर आकर ढेर हो गई। जोस बटलर की कप्तानी वाली इंग्लैंड की टीम चौंतीस दशमलव पाँच ओवर ही खेल सकी। टीम के लिए सबसे ज्यादा 27 रन लियम लिविंगस्टोन ने बनाए। भारतीय टीम के लिए मोहम्मद शमी ने चार विकेट और जसप्रीत बुमराह ने तीन विकेट चटकाए। दोस्तों, अगर आप भी मेरी तरह भारतीय टीम की जीत से खुश हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, भारतीय टीम को इंग्लैंड को बुरी तरह से हराने के बाद वर्ल्ड कप 2023 के पॉइंट टेबल में बहुत बड़ी खुशखबरी मिली है। वहीं पर इंग्लैंड की टीम को भारत की टीम से हार मिलने के बाद वर्ल्ड कप 2023 के पॉइंट टेबल में बहुत बड़ा झटका लगा है। और दोस्तों, वर्ल्ड कप 2023 के आज के पॉइंट टेबल में सेमीफाइनल की रेस से पांच टीमें पूरी तरह से बाहर हो चुकी हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए महामुकाबले के बाद वर्ल्ड कप 2023 के पॉइंट टेबल से कौन सी पांच टीमें बाहर हो चुकी हैं। दोस्तों, भारतीय टीम को इंग्लैंड की टीम से जीत मिलने के बाद वर्ल्ड कप 2023 के पॉइंट टेबल में कौन सी बड़ी खुशखबरी मिली है। वहीं पर दोस्तों, इंग्लैंड की टीम को बुरी तरह से हार मिलने के बाद वर्ल्ड कप 2023 के पॉइंट टेबल में कौन सा बड़ा झटका लगा है और कौन सी पांच टीमें वर्ल्ड कप 2023 में सेमीफाइनल की रेस से पूरी तरह से बाहर हो चुकी हैं। दोस्तों, पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, इसलिए हमारी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और अगर दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। पॉइंट टेबल में आखिरी पायदान यानी कि दसवें नंबर की टीम की बात करें तो दसवें नंबर पर इंग्लैंड का नाम आता है। दसवें नंबर पर डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड की टीम का नाम आता है। दोस्तों, आपको बता दें, भारतीय टीम से बुरी तरह से हारने के बाद इंग्लैंड की टीम को बहुत ही बड़ा झटका लगा है। इंग्लैंड की टीम वर्ल्ड कप 2023 के सेमीफाइनल की रेस से पूरी तरह से बाहर हो चुकी है। इंग्लैंड की टीम ने वर्ल्ड कप 2023 में अभी तक कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से एक मुकाबले में जीत और पांच मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। वर्ल्ड कप 2023 के पॉइंट टेबल में इंग्लैंड के दो अंक हो चुके हैं। दोस्तों, आज की इस पॉइंट टेबल में नौवें नंबर की टीम की बात करें तो नौवें नंबर पे बांग्लादेश टीम का नाम आता है। बांग्लादेश की टीम ने अभी तक वर्ल्ड कप 2023 में कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से एक मुकाबले में जीत और पांच मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। और आज की पॉइंट टेबल में बांग्लादेश के दो अंक हो चुके हैं। दोस्तों, अगर आज के पॉइंट टेबल में आठवें नंबर की टीम की बात करें तो आठवें नंबर पर नीदरलैंड का नाम आता है। नीदरलैंड की टीम ने वर्ल्ड कप 2023 में अभी तक कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से दो मुकाबलों में उसे जीत मिली है, जबकि चार मुकाबलों में से हार का सामना करना पड़ा है। और नीदरलैंड की आज के पॉइंट टेबल में कुल चार अंक हैं। दोस्तों, वहीं आज के पॉइंट टेबल में सातवें नंबर की टीम की बात करें तो सातवें नंबर पर अफगानिस्तान का नाम आता है। अफगानिस्तान की टीम ने अभी तक वर्ल्ड कप 2023 में कुल पांच मुकाबले खेले हैं, जिसमें से अफगानिस्तान की टीम ने दो शानदार मुकाबलों में जीत दर्ज की है और तीन मुकाबलों में से हार का सामना करना पड़ा है। और आज की पॉइंट टेबल में अफगानिस्तान के चार अंक हो गए हैं। अफगानिस्तान को सेमीफाइनल में जाने के लिए अपने बचे हुए चारों मुकाबले जीतने होंगे और दूसरी टीमों पर भी निर्भर रहना पड़ेगा, तभी अफगानिस्तान की टीम वर्ल्ड कप 2023 के सेमीफाइनल में जा पाएगी। दोस्तों, आज की इस पॉइंट टेबल में छठे नंबर की टीम के बारे में बात करें तो छठे नंबर पर पाकिस्तान की टीम का नाम आता है। पाकिस्तान की टीम ने अभी तक वर्ल्ड कप 2023 में कुल पांच मुकाबले खेले हैं, जिसमें से दो मुकाबले में उसे जीत मिली है, जबकि उसे चार मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। पॉइंट टेबल में पाकिस्तान के चार अंक हैं। पाकिस्तान को सेमीफाइनल में जाने के लिए अपने बचे हुए मुकाबले को जीतना बेहद ही जरूरी है और साथ ही साथ दूसरी टीमों पर भी निर्भर रहना पड़ेगा। दोस्तों, आज की इस पॉइंट टेबल में पांचवें नंबर की टीम की बात करें तो पांचवें नंबर पर श्रीलंका का नाम आता है। दोस्तों, श्रीलंका की टीम ने अभी तक कुल पांच मुकाबले खेले हैं, जिसमें से दो मुकाबलों में जीत और तीन मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है और पॉइंट टेबल में उसके चार अंक हो गए हैं। आज की इस पॉइंट टेबल में चौथे नंबर की टीम की बात करें तो चौथे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया की टीम का नाम आता है। ऑस्ट्रेलिया की टीम ने अभी तक कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से उसे चार मुकाबलों में जीत मिली है और उसे दो मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है और उसके पॉइंट टेबल में आठ अंक हैं। अगर ऑस्ट्रेलिया के नेट रन रेट की बात की जाए तो जीरो दशमलव नाइन सेवन जीरो का बेहतरीन रन रेट है। दोस्तों, वर्ल्ड कप 2023 के पॉइंट टेबल में तीसरे नंबर की टीम की बात करें तो तीसरे नंबर पर न्यूजीलैंड की टीम का नाम आता है। न्यूजीलैंड की टीम ने अभी तक कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से चार मुकाबलों में जीत दर्ज की है और दो मुकाबलों में उसे हार का सामना करना पड़ा है। न्यूजीलैंड की टीम की आठ अंक हो गए हैं। उसके नेट रन रेट की बात करें तो प्लस एक दशमलव दो तीन दो का बेहतरीन नेट रन रेट है। दोस्तों, अगर आज के इस पॉइंट टेबल में दूसरे नंबर की बात की जाए तो दूसरे नंबर पर साउथ अफ्रीका का नाम आता है। साउथ अफ्रीका की टीम ने वर्ल्ड कप 2023 में अभी तक शानदार प्रदर्शन किया है और टीम ने अपने खेले गए छह मुकाबलों में से पांच मुकाबलों में शानदार जीत दर्ज की है, जबकि उसे एक मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा था। और आज की इस पॉइंट टेबल में साउथ अफ्रीका टीम के 10 अंक हो गए हैं और टीम का नेट रन रेट भी प्लस दो दशमलव जीरो तीन दो का बेहतरीन है। दोस्तों, अगर वर्ल्ड कप 2023 के पॉइंट टेबल में पहले नंबर की टीम के बारे में बात की जाए तो पहले नंबर पर हमारी भारतीय टीम का नाम आता है। भारतीय टीम ने अपने पिछले खेले गए मुकाबले में इंग्लैंड को बुरी तरह से हराकर शानदार जीत दर्ज की थी। भारतीय टीम ने अभी तक वर्ल्ड कप 2023 में कुल छह मुकाबले खेले हैं और टीम ने सभी छह मुकाबलों में जीत दर्ज की है। और आज की इस पॉइंट टेबल में टीम इंडिया के कुल 12 अंक हो गए हैं और टीम का नेट रन रेट भी काफी बेहतरीन है। दोस्तों, हम आपको बता दें, भारतीय टीम वर्ल्ड कप 2023 के सेमीफाइनल में लगभग पहुंच ही चुकी है। भारतीय टीम को अपना अगला मुकाबला श्रीलंका की टीम से खेलना है। यदि भारतीय टीम वह मुकाबला जीत जाती है तो वर्ल्ड कप 2023 के सेमीफाइनल के लिए सीधे क्वालिफाई कर जाएगी। दोस्तों, वर्ल्ड कप 2023 में लगभग सभी टीमों ने छह छह मुकाबले खेल लिए हैं, जिस वजह से यह अनुमान लगाया जा सकता है कि वर्ल्ड कप 2023 के सेमीफाइनल के लिए वह चार कौन सी टीमें होंगी। कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय लिखना मत भूलिएगा। दोस्तों, हमें सपोर्ट दिखाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।